दोस्तो जैसा कि आप सभी जानते हैं कि टीवी पर बहुती जल्द परिणिती शो टेली कास्ट होने वाला है जिसमें मुख्यभी नेतरी के तौर पर तनवी डोगरा नजर आएंगी और आप सभी लोगों को अपने नियू अंदास से मनुरंजन करने की पूरी कोशिश करेंग यकीन नहीं कर पाएंगे तो आखरकार इनके वो को स्टार्स कौन है और उन्होंने अपना रियक्शन देते हुए तनवी डोगरा के बारे में क्या कहा है आज के हमारी इस वीडियो में हम आपको यहीं बताएंगे तो देर किस बात की चलिए वीडियो स्टार्ट करें और ज ज़र आये थे और आपको बता दे जब से इने पता चलाए कि इनकी को स्टार्स तनवी डोगरा पर इनिती शो में दिखाई देने वाली हैं तो इन्होंने उनको धेर सारी शुपकाम नाय देते हुए कहा कि तुम्हारा ये शो एक सूपर हिट शो सावित हो नमबर टू विका शर्मा के बारे में जो तनवी डोगरा के साथ जी जी मा शो में उनकी छोटी बहन के भूमी का अदा करते हुई नजर आई थी इस दोरान इन दोनों के बीच काफी अच्छी खासी बॉंडिंग हो गई थी और उन्होंने भी तनवी डोगरा के वापसी पर अपना रिय श्रेणू पारिख चली बात करते हैं अदाकारा श्रेणू पारिख के बारे में जो इश्क बाज और एक भ्रम सर्वगुर संपन जैसे शो में आक्टिंग करके मशूर हो चुकी हैं और इन्होंने भी तनवी डोगरा की वापसी पर अपना रियक्शन देते हुए कहा कि कि आखरी कड़ी में अभी नेता जैन इमाम का नाम शुमार है जो अपनी आक्टिंग से आज लाखों दर्शकों को दिवाना बना चुके हैं इन्होंने भी तनवी डोगरा की वापसी पर अपना रियक्शन देते हुए कहा कि आखरकार तुमने टीवी सीरियल में वापसी कर हीली मुझे तो बिल्कुल भी उम्मीद नहीं थी कि तुम अब किसी शो में आक्टिंग करती हुई दिखाई दोगी तो दोस्तों क्या आप भी तनवी डोगरा की वापसी से बहुत ही जादा खुश हैं आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं साथी टीव जगत से जुड़ी आसी और तमाम खबरों को जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले